गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों, आज हम हिंदी का पाठ चौदह, चार फुंदनों वाली टोपी पाठ पढ़ेंगे। ये क्या है? चित्रकथा है। ये पाठ एक चित्रकथा है। चलिए बच्चों, अब पाठ को पढ़ना शुरू करते हैं। नानी ने विशु के लिए चार फुंदनों वाली टोपी बनाई। विशु टोपी पहनकर बोला, नानी, यह टोपी तो बहुत अच्छी है, इसे पहनकर तो मैं बिल्कुल राजकुमार बन गया हूँ। देखो बच्चों, चित्र में दिख रहा है ना, नानी ने विशु के लिए क्या बनाई है? चार फुंदनों वाली टोपी बनाई है, जिसे विशु पहन करके बहुत खुश हो गया है। चलिए बच्चों, अब आगे देखते हैं। यह सुनते ही नानी की हंसी छूट गई और उन्होंने विशु को गले लगा लिया। यह सुनते ही नानी की क्या हो गई? हंसी छूट गई और उन्होंने विशु को गले लगा लिया। देखो चित्र में बच्चों, दिख रहा है ना, नानी ने विशु को गले लगाया है। चलिए बच्चों, अब आगे देखते हैं। अगले दिन विशु टोपी पहनकर स्कूल गया। वह बड़ा खुश था, लेकिन क्लास के बच्चे उसे देखकर कहने लगे, देखो देखो विशु की अजीब सी टोपी। टोपी विशु ने क्या किया? टोपी पहनकर अगले दिन स्कूल गया और बहुत खुश था। वो टोपी पहनकर क्या था? बहुत खुश था। लेकिन क्लास के बच्चे उसे देख करके कहने लगे, देखो विशु की अजीब सी टोपी। क्या बोलने लगे? चार फुंदनों वाली टोपी। चलिए बच्चों, अब आगे देखते हैं। विशु घर आया तो रोनी सूरत बनाकर नानी से बोला, क्लास के बच्चे मेरा मजाक उड़ा रहे थे, आप टोपी में से एक फुंदना कम कर दीजिए। विशु घर आकर के रोनी सूरत बना करके नानी से बोला, क्लास के बच्चे मेरा मजाक उड़ा रहे थे, आप टोपी में से एक फुंदना कम कर दीजिए। नानी ने कैंची लेकर विशु की टोपी का एक फुंदना काट दिया। नानी ने क्या किया? विशु की टोपी का एक फुंदना कैंची से काट दिया। अगले दिन विशु टोपी पहनकर स्कूल गया तो फिर वही मुसीबत, अरे ये तो तीन फुंदनों वाली टोपी हो गई। अरे हाँ, अगले दिन विशु टोपी पहनकर स्कूल गया तो फिर वही मुसीबत, सारे बच्चे फिर उसका मजाक उड़ाने लगे। अब क्या कह के मजाक उड़ाने लगे बच्चे कि अरे ये तो तीन फुंदनों वाली टोपी हो गई है। अब चलिए बच्चों आगे देखते हैं। विशु ने नानी से कहकर टोपी में से एक और फुंदना कटवा दिया।
विशु ने क्या किया? बच्चे मज़ाक उड़ा रहे हैं करके नानी से कहकर टोपी में से एक और फुंदोना कटवा दिया। लेकिन अभी भी स्कूल में मज़ाक उड़ाना कम ना हुआ। विशु ने नानी से कहा, नानी नानी, आप एक फुंदना और काट दीजिए। लेकिन अभी भी स्कूल के बच्चों ने मज़ाक उड़ाना कम नहीं किया था। तो विशु ने नानी से कह करके एक और फुंदना कटवा लिया। होते होते टोपी में सिर्फ़ एक फुंदना बाकी रहा। अब भी बच्चे चिढ़ाए बगैर नहीं मान रहे थे। अंत में विशु ने नानी से कहा, नानी नानी, आप यह फुंदना भी काट दीजिए। होते होते टोपी में एक फुंदना बाकी रह गया, लेकिन फिर भी बच्चों ने चिढ़ाना कम नहीं किया। अंत में विशु ने क्या किया? नानी से कह करके जो फुंदना बचा था उसे भी कटवा लिया। अगले दिन विशु बिना फुंदने की टोपी पहनकर गया। बच्चे तालियाँ पीट पीट कर चिल्लाने लगे, देखो देखो विशु की बेढंगी टोपी, बिना फुंदनों की टोपी। विशु ने एक एक करके सारे फुंदने कटवा दिए, फिर भी बच्चों ने, स्कूल के बच्चों ने विशु को चिढ़ाना बंद नहीं किया। अब उसे वो क्या करके चिढ़ा रहे थे कि देखो देखो विशु की बेढंगी टोपी बिना फुंदनों वाली। अब देखते बच्चों आगे। स्कूल से आकर विशु ने रोते रोते नानी को सारी बात बताई। नानी हँसते हुए बोली, बेटा तुम चिढ़ते हो इसीलिए सब चिढ़ाते हैं, तुम चिढ़ना छोड़ दो, फिर सब ठीक हो जाएगा। स्कूल आकर के स्कूल से घर आकर के विशु ने रोते रोते नानी को सारी बात बताई। फिर नानी ने क्या किया, कहा हँसते हुए कहा विशु से कि बेटा तुम चिढ़ते हो इसीलिए सारे लोग तुम्हें चिढ़ाते हैं, तुम चिढ़ना छोड़ दो तो फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। बस विशु ने नानी की यह बात याद रखी। अब विशु ने क्या किया, नानी की इस बात को याद रख लिया। विशु अब खुश था, हालाँकि उसे टोपी के चार फुंदनों की अब भी याद आती थी। सोचता, कितने अच्छे लगते थे वे फुंदने, बेकार नानी से कहकर कटवाए। अब क्या किया विशु ने, नानी की बात को याद रख लिया। अब विशु क्या हो गया, खुश था, खुश रहने लगा। हालाँकि विशु को क्या हुआ, उस अपने टोपी के फुंदनों की याद आती थी और वो सोचता था कि वो फुंदने कितने अच्छे थे, मैंने बेकार ही नानी से कह करके उन्हें कटवा लिए। सीख। चलिए बच्चों देखते हैं हमें इस चित्रकथा से क्या सीख मिलती है। हमें किसी के चिढ़ाने से चिढ़ना नहीं चाहिए। बच्चों, हमें क्या सीख मिलती है इस चित्रकथा से? हमें सीख मिलती है कि हमें किसी के चिढ़ाने से चिढ़ना नहीं चाहिए। यदि हम चिढ़ेंगे तो लोग हमें और अधिक चिढ़ाएँगे। यदि हम चिढ़ना बंद कर देंगे तो कोई भी हमें नहीं चिढ़ा पाएगा।